हेलो दोस्तों, आज हम Montreal Protocol के बारे में बात करेंगे। 16 September को International Day for Preservation of Ozone Layer celebrate किया जाता है। मतलब 16 September को Ozone Layer से रिलेटेड प्रिजर्व Ozone Layer की प्रिजर्वेशन से रिलेटेड डे मनाया जाता है। तो उसी से रिलेटेड एक न्यूज़ आई थी, Montreal Montreal Protocol क्या है और इसका क्या इम्पोर्टेंस है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल 2022 की जो Montreal Protocol की थीम थी वो इस तरह थी, Montreal Protocol at the rate 35 global cooperation protection life on earth recognition impact of Montreal Protocol. मतलब ये जो Montreal Protocol था, ये आज हमको ये जानना है ये किसके लिए आया था। फर्स्ट ऑफ ऑल वो Montreal Protocol आया था Ozone Layer को कंजर्वेशन करने के लिए, जो Ozone Layer है उसके प्रोटेक्शन के लिए Montreal Protocol आया था। और ये Montreal Protocol जो आया था ये Vienna Convention के अंदर आया था। Vienna Convention 1985 में Vienna Convention आई थी। उस Vienna Convention को देखते हुए Montreal Protocol लाया गया था। Montreal Protocol क्या करता था, जो 99% ozone-depleting substances हैं उनको कम करने के लिए ये लाया गया था। तो हमने यहाँ पर देखा कि Montreal Protocol Vienna Convention के अंदर आया था और Vienna Convention के बाद 1987 में Montreal Protocol आया था। Montreal Protocol Ozone Layer जो हमारी डिप्लीट हो रही थी उस टाइम में बहुत तेज़ी से डिप्लीट हो रही थी, उसको प्रिजर्व करने के लिए ये Montreal Protocol आया था। तो इसमें जो ह्यूमन मेड सब्सटेंसेस थे जो कूलिंग इफेक्ट के लिए यूज़ होते हैं, जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गया, Hydrofluorocarbon हो गया, इनको ख़त्म करने के लिए ये लाया गया था। तो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है, Vienna Convention क्या चीज़ है, कब आया था, Montreal Protocol Vienna Convention के अंडर आता है या नहीं आता है, chlorofluorocarbon किससे रिलेटेड है, chlorofluorocarbon का हमारी ए, समाज में क्या यूज़ है। जैसा कि आपको पता है chlorofluorocarbon गैस जो है वो मैनमेड गैस है, ये जो है Ozone Layer को डिप्लीट करती है और उसको डिप्लीट करके <clears throat> Ozone Layer को पतला कर देती है। तो इसको chlorofluorocarbon कम करने के लिए <clears throat> ये लाया गया था Montreal Protocol. Montreal Protocol के बाद जो दूसरा एग्रीमेंट आया था Kigali एग्रीमेंट आया था, ये Rwanda में हुआ। Kigali एग्रीमेंट में HFC को मिनिमाइज़ किया गया। पहले CFC को ख़त्म करके HFC लाई गई। चलो HFC को यूज़ करेंगे, ये कम हीट प्रोड्यूस करती है, कम Ozone Layer को डिप्लीट करती है। मगर 2016 में क्या हुआ, नेक्स्ट एग्रीमेंट हुआ, उसमें क्या गया, HFC को रिमूव करने को कहा गया। तो यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है Kigali एग्रीमेंट के Montreal Protocol के बाद आया था या पहले आया था, Vienna Convention किससे रिलेटेड है, ये सब चीज़ें हमें जानना चाहिए। Thank you.